आपके पास वह है जो एक आदमी होने के लिए आवश्यक है। भाग एक। दृश्य Hindi फ़िल्म जोरू का गुलाम का है। चार बहुत बहुत अमीर लड़कियों का एक समूह एक आदमी से शादी नहीं करना चाहता है, फिर भी यह आदमी और उसका दोस्त अपने पैसे के लिए लड़कियों से शादी करने आते हैं। वर्तमान दृश्य उस लड़के को मुख्य अभिनेत्री द्वारा दी गई लड़कियों के सामने अपनी मर्दानगी साबित करने की चुनौती के साथ समाप्त होता है, जिसे उसने बिल्कुल भी स्त्रैण नहीं होने के लिए कहा था। उन्होंने फैसला किया कि लड़कियों और पुरुष के बीच मुक्केबाजी मैच इसे साबित करने का सबसे अच्छा तरीका होगा। तो वह आदमी मैच के लिए तैयार होकर आता है और उसे मैच के दांव के बारे में बताया जाता है। हर बार जब वह कोई मुकाबला हार जाता है तो उसे अपने मर्दाना गुणों या तरीकों में से एक को त्यागना होगा और स्त्री गुणों और तरीकों को अपनाना होगा। अगर वह बाउट जीत जाता तो उसे लड़कियों में से एक से शादी करने का मौका मिलता और वह उसकी पत्नी बनकर उसकी बात सुनती। अगर किसी भी तरह से वह सभी दस मुकाबलों में हार गया तो उसे एक महिला के रूप में रहना होगा और उन चारों की पत्नी बनना होगा। आदमी को अपनी मर्दानगी और अपनी ताकत पर बहुत गर्व था और उसने कमज़ोर लड़कियों को ये साबित करने का फैसला किया। उसे इतना गर्व था कि उसने उन चारों को एक साथ चुनौती दी। तो आखिरकार बॉक्सिंग रिंग में मैच शुरू हुआ। उसने बहुत ज़ोर से मुक्का मारना शुरू कर दिया, लेकिन उसके पास कोई प्रशिक्षण नहीं था, इसलिए हर बार जब वह मुक्का मार देते थे, उसे विश्वास हो गया कि वे उससे डरते हैं, इसलिए उसने ज़ोर से मुक्का मारना शुरू कर दिया, लेकिन आधे मिनट के भीतर ही वह थक गया। फिर उन्होंने उसे मारा, उन्होंने उसे पंचिंग बैग के रूप में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और जल्द ही वह अपने हाथों से अपना चेहरा ढकते हुए कोने में दुबक गया। बाउट एक लड़कियों के पास गया। लड़कियाँ एक बैठक में गईं और फैसला किया कि चूँकि वह लड़का जल्द ही लड़की बनने वाला है, इसलिए उसे याद दिलाने का सबसे अच्छा तरीका उसका नाम बदलना होगा। इसलिए उन्होंने उससे कहा कि अब उसका मर्दाना नाम नहीं हो सकता, तो उसे अपना नाम बदलकर अंजलि रखना होगा। अंजलि को कुछ ही मिनट का ब्रेक दिया गया और फिर बाउट दो का समय हो गया। बाउट दो की शुरुआत अंजलि द्वारा लड़कियों से बचने की कोशिश के साथ हुई क्योंकि वह पिछले मुकाबले से दर्द कर रहा था। उनसे बचने की कोशिश की और उनसे दूर भाग गया। वे उसका उपहास करने लगे। अंजलि, तुम हमसे क्यों भाग रही हो? या अंजलि एक मजबूत लड़की बनो और लड़ो। हर वाक्य में उन्होंने जो एक काम किया वह उसे याद दिला रहा था कि वह अब अंजलि है। इससे उसे मानसिक चोट लगी और उसकी एकाग्रता खत्म हो गई। उसने केवल पहला मुक्का मारते हुए देखा। उसके बाद सब कुछ धुंधला हो गया। कुछ ही मिनटों में वह फिर से दूसरे कोने में अपने हाथों के पीछे छिपा हुआ था।
लड़कियों को पता था कि वे उससे क्या देने के लिए कहना चाहती हैं। उनसे कहा गया कि वह अपने अंदर के कपड़े दे दें। उन्होंने उसे पहनने के लिए स्पोर्ट ब्रा और बॉय शॉर्ट्स दिए। उसे वॉशरूम जाकर चेंज करना था। जब उसने देखा कि उसका चेहरा पूरी तरह से पीटा गया है और उसने अपने हाथ में ब्रा देखी तो उसका सारा गौरव बाहर चला गया। उसे बस अगले राउंड जीतने थे। वह एक महिला के रूप में शेष जीवन नहीं बिता सके। वह उन्हें कैसे हरा सकता था, वे उससे बहुत मज़बूत थे। यह ऐसा था जैसे उसने खुद को पूरी तरह से फंसा लिया हो। जिस क्षण उसे एहसास होने लगा कि वे उससे अधिक मज़बूत हैं, वह जानता था कि वह नहीं कर सकता। तो ये दिमाग होना चाहिए था। वह दस्तक सुन सकता था जो उसे बाहर आने के लिए कह रही थी, अन्यथा वे अंदर आ जाएँगे। इसलिए उन्होंने आखिरकार ब्रा और शॉर्ट्स पहन ही लिए। कम से कम उसने उनके ऊपर एक टी शर्ट और शॉर्ट्स पहना था ताकि वे दृष्टि से छिपे रहें। बाउट तीन सभी को महज औपचारिकता की तरह लग रहा था क्योंकि अंजलि भागने और छिपने की एक ही रणनीति का पालन कर रही थी। उनका ध्यान अधिक केंद्रित था लेकिन उनके जीवन और भविष्य का मामला दांव पर था। इसके अलावा ब्रा भी थी जो बहुत तंग थी क्योंकि यह उसकी त्वचा से चिपकी हुई थी जिससे इसके बारे में सोचना असंभव हो गया था। तो बाद की तुलना में जल्दी ही उसे कुछ बार मुक्का मारा गया और मुकाबला हार गया। उन्होंने कभी एक भी मुक्का मारने की कोशिश नहीं की। लड़कियों ने कहा कि उसके पास तीन विकल्प हैं। पहला विकल्प यह था कि वह सलवार सूट या साड़ी जैसी विशुद्ध रूप से स्त्री पोशाक पहनना शुरू कर सकता था और शेष मुकाबलों को लड़ने के लिए एक सप्ताह तक प्रशिक्षण ले सकता था। दूसरा विकल्प यह था कि वह कान, नाक और पेट छिदवाकर लड़ते रहें। तीसरा विकल्प यह भी था कि वह हार मान सकता था और उन्हें उसे पूरी तरह से एक महिला में स्त्रैण बनाने दे सकता था और उसे उनमें से किसी से भी शादी नहीं करनी होगी। यदि उसने तीसरा विकल्प अपनाया तो उसे एक महिला के रूप में रहना होगा, लेकिन गुलाम के बजाय उनके दोस्त के रूप में। अंजलि ने काफी देर तक सोचा और फैसला किया कि पहला विकल्प उन सभी में सबसे सुरक्षित है। तो लड़कियों ने उसे चार सलवार सूट, दो नाइटी, तीन साड़ी और यहाँ तक कि तीन वेस्टर्न ड्रेस भी हफ्ते भर पहनने के लिए दे दी। सभी पोशाकें ऐसी लग रही थीं जैसे वे उस पर फिट होंगी। यहाँ तक कि साड़ी का ब्लाउज भी उन्हें फिट करने के लिए बनाया गया था। ये तब है जब अंजलि को एहसास हुआ कि उसे फंसाया जा रहा है और लड़कियाँ पूरे समय इसके लिए योजना बना रही थीं। लड़ने की उसकी पूरी इच्छा शक्ति चरमराने लगी। वह जानता था कि अगर उन्होंने पूरी योजना बनाई है तो वे जानते थे कि वह उन्हें नहीं हराएगा। इसलिए वह कभी भी उनमें से किसी एक से शादी नहीं करने वाला था। इसके बजाय वह हमेशा के लिए अपनी मर्दानगी खोने जा रहा था।
वह पूरे रास्ते इस बारे में सोच रहा था जब आर सूट पहनकर घर जा रहा था। उसे दुपट्टे को संभालने में कठिनाई हो रही थी जो उसके कंधे पर फिसलता रहता था। अंत में वह घर पहुंचा जहां उसके पिता उसे इस तरह देखकर नाराज हो गए, जबकि उसकी मां और बहन काफी खुश नजर आ रही थी। उसने सोचा था कि वह अपने पिता से एक पहलवान से उसे मुक्केबाजी और लड़ाई के बारे में सिखाए। फिर भी अपने पिता के चेहरे को देखकर वह जानता था कि यह समय नहीं है, इसलिए वह अपने कमरे में गया और अपने नए कपड़े खोले और उन्हें अपनी अलमारी में रखा। उसकी बहन कहानी जानकर उसे चिढ़ाती रही कि वह लड़की कैसे बनेगा और फिर वे बहनें होंगी और अंत में उसे वह छोटी बहन मिलेगी जो वह हमेशा से चाहती थी। उसका दोस्त भी आया और उसे हार न मानने के लिए कहा क्योंकि यही एकमात्र तरीका था जिससे वे बहुत तेजी से अमीर बन सकते थे। उस रात सोते समय वह ये सब सोच रहा था। यहाँ तक कि उसके सपने भी थे जहाँ उसे एक पूर्ण महिला में बदल दिया गया था और लड़कियाँ उसके साथ एक पुरुष की तरह यौन संबंध बना रही थीं।